आखिर अंग्रेज भारत को गुलाम केसे बनाएं। क्या अंग्रेज भारत को गुलाम बनाने आए थे या वेपार करने आए थे अगर वेपार करने आए थे तो फिन गुलाम क्यों बनाएं। अंग्रेज फिन भारत पे आखिर सासन क्यों करने लगे और अंग्रेज ने भारत की कौन सी कमजोडी के वज़ा से भारत को गुलाम बना लिया कोई देश दूसरे देश को गुलाम कैसे बनाता है इस सद्ध्याय में हम लोग ये डिश्कस करने वाले हैं तो चलिए हम लोग प्रारम करते हैं हिस्ट्री क्लास में आपका स्वागत है और हिस्ट्री क्लास में आज हम लोग जो टॉपिक्स डिसकस करने वाले हैं और टॉपिक्स है आपका ध्यान से देखिएगा वेपार से समराज्य तक कमपनी की सब्ता इस्थापित होती है गजब की बात है आए थे आपके यहां रेंटर बन के रहने के लिए और आफी की घर को हरपकर मालिक बन बैठे है अक्सक्त सहरों में ये देखने के लिए आपको निलता होगा कि लोग दूसरे परदेश से दूसरे इस्टेट से दूसरे स्टेश्ट में काम करने के लिए आते हैं जैसे जार्खन में यूपी बिहार से लोग आए काम करने के लिए यहीं बस किये बस किये न यहाँ पर अपना अधी बना लिए समराज्य बना लिए घर बना लिए यह चेप्टर भी कुछ उसी तरह का है आप समझ रहे होंगे कि इंडिया के बारे मैं आपको बतलाने वाला हूँ लेकिन कभी आपने सोचा है कि आपके घर में आपके घर में बाहर के लोग आके हैं आपके घर को अपने हैंड में कर लेते हैं या हरप लेते हैं कैसे यह हो पाता है आखिर यह संभव कैसे है जेव जो था यह देख रहे ना ओरंग जेव ठीक है यह ओरंग जेव मुगल बात्सा में अंतिम सासर ओरंग जेव कि बहुत सक्ति साली बात्सा थें कि सत्रासो सात इस्वी में उनकी मिल्क्यू हो गई कहा जाता है कि जब एक सक्ति साली सासक कहीं पे सासन करता है रूल करता है तो उसके आसपास के लाका सुरच्छीत रखते हैं अगर राजा ठीक ठाक हो तो सुरच्छीत माल लिजे हमारे देश के पियम टिक है मिश्टर नरेंद मोधी अगर ओ मजबूत है तो आसपास के जो भी हमारे प्रोशी देश है जैसे पकिस्तान तो कभी आँख भी उठाने की कोशिस नहीं करेगा लेकिन यही अगर सासक ना हो तो पकिस्तान आँख उठाने लगेगा वही बात इनकी मिर्तियू के बाद और अगर जेकि मिर्तियू के बाद जो है मुगल सुबेदार जो थे बड़े छोटे जमिनदार यह सब जो है ताकत दिखाने लगे थे टिक है ताकत दिखाने लगे थे और अठर्मी सदी के अंतिम सदी के उत्रार्ध तक राजनितिक छितीच पर अंग्रेजों के रूप में नई ताकत उभरने लगी थी अठर्मी सदी में ये राजनितिक के जो था और पूल रूप से ये दर्साने की कोशिजिस करने लगा था कि अब यहां पे अंग्रेजों का सासन है आप सोच रहोंगे भाईया अंग्रेज यहां कैसे आके बस गिया तो भाईया बसेगा क्यों नहीं ज़रा सोचिए अंग्रेज यहां क्यों नहीं बसेगा जब अंग्रेज यहां वेपार करने के लिए आये, तो अच्छा खासा चीजियां पे कम दामों में उपलब्ध था, प्लस में उसे इरोब के बजार में जब बेचा जाता था, तो अच्छा खासा दाम भी मिलता था, तो अंग्रेज समझने लगें कि भाईया, यहां से हम सारे जार्खन से कुछ लोग दिलनी मुंबे गें, काम करने लगें, उन्हें अच्छा वहां पे मुनाफ़ा मिला तो नहीं बस गिये, कुछ लोग यूपी बिहार से जार्खन आये, ओ यहां पे काम करने लगे, उन्हें अच्छा लगा तो यहां पे बस गिये, ठीक है, आने बता आपस में लड़ते जगरते हैं, तो पंचवा आदमी जो है, दूसरा आदमी ओ आक्या साली से उस घ्लब को लोटके चला जाएगा, ठीक वही बच्पन में आपने कहानी सुना था कि बिल्ली जो है और रोटी के लिए जगरती है, और बंदर आता है, चलाकी दिखला आता है, और रोटी खा लेता है, और दोनों बिल्ली आपस में जो है, ताकते रह जाते हैं, ठीक है, तो उसी परकार यहाँ पे क्या हुआ, जब अंग्रेज पहुंचे, तो इंडिया में बहुत जादा जाती का, जाती बात था, कास्ट एक, कास्ट बेस था यहाँ पे, प् मत्भेद में घिरे हुए थें, कि लोग एक दूसरे से समाज में टूटा हुआ, समाज में अगर चार किश्व के लोग रह रहे हैं, ठीक है, तो उसको आपस में नहीं बन रहा है, ना यह उसकी सलाह मदद कर रहा है, ना उसको मलद कर रहा है, समाज में जो है, किसी खास वर को दुख प्राप्त है ये तो बड़ा प्रोव्लम हो था आप सी मत भेट अब इसी में अग्रेज ने मोका उठाया और इसी वज़ा से मोका उठाने बार देखा कि ये टूटा हुआ बिखरा हुआ है तो भीया क्यों ने इसको मोका का फैदा उठाते आया राम से उसमें से किस इसी को अपने तरब खीच लेंगे और सारा गुप बात जान लेंगे और क्या कर लेंगे धिरे धिरे पूरे इंडिया को अंग्रेज यहां पर वेपार करने के लिए आये थी अंग्रेज यहां पर यह सोचके नहीं आये थे कि उन्हें यहां सासन करना था रूद्स करना था बिल्कुल नहीं, यह गलत है, ठीक है, हम आपको बतलाएंगे कि अंग्रेज को यहाँ सासन करने बिल्कुल भी नहीं आये थे, वो यहाँ पर बेपार करने आये, लेकिन इंडिया का जो हलाद था भईया, वो हलाद देखके अंग्रेज यहाँ पर सासन करने रगे, ठीक है, त तो हम लोग ने समझा ठीक है अब इसके आगे हम लोग देखते हैं